बच्चों, इकाई एक के अंतर्गत हम भाग तीन यानी धर्म के बारे में पढ़ेंगे, रिलीजन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, धर्म के अंतर्गत हम ये जानेंगे कि धर्म क्या होता है और धर्म का अर्थ क्या है, धर्म और धर्मनिरपेक्षता से क्या मतलब है, धर्म और नैतिकता क्या होती है और धर्म और राजनीति। धर्म का मतलब राजनीति, अहिंसा और राष्ट्रीयता के साथ हम संबंध पढ़ेंगे, जिसमें आपसे धर्म और धर्मनिरपेक्षता शब्द का अर्थ पूछा गया है तो आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले हम शुरू करते हैं धर्म, रिलीजन। ठीक है, आप अपनी पाठ्यपुस्तक के सहारे से समझते हुए इसे समझें। जैसे स्वामी विवेकानंद जो है, आपने उनका नाम सुन रखा है। स्वामी विवेकानंद ने आध्यात्मिकता और बाह्य औपचारिक धर्म में अंतर बताया है। स्वामी विवेकानंद का कहना है कि धर्म जो है वो मनुष्य में पहले से व्याप्त देवत्व और आध्यात्मिकता का विस्तार मात्र है। पहले से व्याप्त देवत्व व आध्यात्मिकता का विस्तार मात्र। सभी धर्म गुरुओं और अध्यात्म को समझने वाले विद्वानों ने अपने मत और विचार के आधार पर धर्म और अध्यात्म की परिभाषा प्रस्तुत की है। जैसे कन्फ्यूशियस, मोजिस, पाइथागोरस, बुद्ध, महावीर स्वामी, ईसा मसीह, मोहम्मद पैगंबर, मार्टिन लूथर, कैल्विन और गुरु नानक। आप सभी जानते हैं, आपने इनके नाम सुन रखे होंगे। बुद्ध ने जो है बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म का निर्माण किया। महावीर स्वामी जैन धर्म से, ईसा मसीह ईसाई धर्म से, मोहम्मद पैगंबर इस्लाम धर्म से और मार्टिन लूथर, कैल्विन और गुरु नानक सिख धर्म से। इस प्रकार ये सभी ने ये संदेश दिया है कि मनुष्य में ही दिव्यता है, मनुष्य में ही देवत्व है, मनुष्य में ही देवता है। ऐतिहासिक रूप से विश्व के विभिन्न भागों में काल, स्थान और संस्कृति के अनुरूप कई धर्मों का उद्भव और विकास हुआ। समय, स्थान और सांस्कृतिक आध्यात्मिक परिस्थितियों के परिवर्तन से धर्मों में भी परिवर्तन आए। बाहरी रूप से सभी धर्म ने एकता के बुनियादी तथ्यों और मूल्यों की बात की है। वर्तमान समस्या अलग अलग धर्मों और मतों में एकता स्थापित करने की चेष्टा है। भले ही हमारे धर्म अलग है, भले ही हम अलग हैं, लेकिन हमारा मकसद क्या होना चाहिए? सभी धर्मों में एकता स्थापित करने की चेष्टा होनी चाहिए। ठीक है, आपने डॉक्टर, पूर्व उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का नाम सुन रखा होगा। इन्होंने भी आध्यात्मिकता को धर्म का अभिकेंद्र माना, आध्यात्मिकता को धर्म का अभिकेंद्र माना है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन का कहना है कि धर्म का जो सार है वो इस बात में निहित है कि ये आत्मा के उन्नयन के लिए आध्यात्मिक पक्ष पर बल दे और जीवन को धर्म निरपेक्षता की ओर अग्रसर करे। ठीक है, धर्म का सार इस बात में निहित है कि ये आत्मा के उन्नयन के लिए आध्यात्मिक पक्ष पर बल दे और जीवन को धर्म निरपेक्ष की ओर अग्रसित करे। तो आप समझ सकते हैं कि धर्म को लेकर अलग अलग विचारकों ने अपने अलग अलग विचार दिए, आध्यात्मिकता के बारे में बात की और आप सभी जानते हैं कि सभी जो ऊपर हमने नाम पढ़े हैं अपने अपने धर्म के धर्म गुरु हैं और इन भले ही इनका कहना है कि समय स्थान सब बदल सकता है, लेकिन व्यक्ति का जो मकसद है वो है देश में राष्ट्रीय एकता का प्रचार करना, राष्ट्रीय एकता को मजबूत करना। धर्मों में समय के साथ साथ कई परिवर्तन आए हैं, लेकिन एक मकसद इनका कभी नहीं बदला, वो है धर्म और मतों में एकता स्थापित करना। धर्म का अभिकेंद्र आध्यात्मिकता को माना है सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने। आइए धर्म का मीनिंग क्या होता है वो समझते हैं। जहाँ तक धर्म शब्द की परिभाषा का प्रश्न है, ये अलग अलग संस्कृतियों और देशों में अलग अलग अर्थ में उपयुक्त हुआ है। भारत में अगर हम धर्म की बात करें तो भारत में इसे कर्तव्य नाम दिया गया। अहिंसा, न्याय, सदाचरण और सद्गुण के अर्थ में मान्यता प्राप्त है। धर्म का मतलब कर्तव्य में भी बताया, अहिंसा, न्याय, सदाचरण और सद्गुण के अर्थ में मान्यता प्राप्त है हमारा धर्म। सामान्यतः जो धर्म है वो विश्वासों और प्रथाओं की ऐसी प्रणाली है। धर्म क्या है? विश्वास है, प्रथा है, ऐसी प्रणाली के रूप में उसको परिभाषित कर सकते हैं जिसके माध्यम से लोगों का समूह ये व्याख्या करता है कि उसके लिए क्या पवित्र है और क्या सात्विक है। ठीक है, एक जो धर्म मात्र का एक जो समूह होता है वो ये बताता है कि उसके लिए क्या ज़रूरी है, क्या पवित्र है, क्या पुण्य है, क्या सात्विकता है और कहाँ शुद्धता है, यही उसको, उसकी व्याख्या लोगों को करता है, तो यही धर्म है। वस्तुतः धर्म जो है वो उन्नति और कल्याण में साधक होता है। व्यक्ति का उच्च स्तर विकास स्वयं को जानना है, खुद को जानना है। जब स्वयं को जान लेता है व्यक्ति तभी परमार्थ में जुटता है। जब व्यक्ति अपने आप को समझ जाता है, अपने आप को जान लेता है, तो वो दूसरों के कल्याण के लिए सोचना शुरू कर देता है। अंग्रेजी में धर्म का समानांतर शब्द है रिलीजन। रिलीजन का क्या मतलब है? आस्था, विश्वास। ठीक है, आस्था, विश्वास और आस्था, विश्वास और अपनी मान्यता कि आप किस चीज़ को मान मानते हो, किस चीज़ को महत्व देते हो। लेकिन अंग्रेजी का शब्द रिलीजन सही अर्थों में इस बात को स्पष्ट नहीं करता, क्योंकि धर्म जो है आप जानते हैं किसी पूजा पद्धति, कर्म कांड, उपासना विधि, संकीर्ण अर्थों, तिलक, चोटी, दाढ़ी, टोपी, गंडा, ताबीज धारण करने का नाम धर्म नहीं है। वास्तव में प्रत्येक मनुष्य का अपना सुनिश्चित अपना सुनिश्चित कर्म है, कर्तव्य का, अपना सुनिश्चित कर्म अथवा कर्तव्य का निष्ठापूर्वक पालन करना ही धर्म अनुसार आचरण करना है। ठीक है, प्रत्येक मनुष्य का अपना सुनिश्चित कर्म या कर्तव्य जिसका कि वो निष्ठापूर्वक पालन करता है, धर्म के अनुसार आचरण करता है, यही धर्म है। और ये सब चीज़ें तभी संभव है जब मनुष्य अपने स्वार्थ से, अपने स्वार्थ की संकीर्णता से, अपने अभिमान से और दूसरों पर शासन करने की इच्छा को जब वो छोड़ देता है, ठीक है, तो जब वो दूसरों पर शासन करने की इच्छा का त्याग कर देता है, तब धर्म जो है सर्वत्र पवित्र समझा जाता है, तभी धर्म का सही मायने में अर्थ समझा जाता है। लेकिन धार्मिक पवित्रता जो है वो सापेक्षवादी है। कैसी है? धार्मिक धर्म के प्रति जो आपकी पवित्रता है वो कैसी है? सापेक्षवादी। क्योंकि जिसको एक धर्म पवित्र मानता है, संभव है वह दूसरे धर्म में घृणा की दृष्टि से देखा जा सकता है। वास्तव में मनुष्य ही ये निर्धारित करता है कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है, क्या पवित्र है और क्या पवित्र नहीं है, ये मनुष्य ही निर्धारित करता है। धर्म को आप एक ऐसी एकीकृत प्रणाली समझ सकते हैं, परिभाषित किया जा सकता है, जो अपनी प्रथाओं में विश्वासों से एक समुदाय विशेष को नैतिकता से जोड़ता, अपनी प्रथाओं से, अपने विश्वासों से एक समुदाय विशेष को नैतिकता से जोड़ता है, मॉरलिटी से जोड़ता है। ठीक है, हर व्यक्ति को अपने धर्म से प्यार है, जैसे हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, ईसाई धर्म, सिख धर्म। ठीक है, तो ये जो धर्म है, इस ये धर्म जो शब्द है ये एक समुदाय विशेष को बताता है, उस धर्म में अपनी आस्था को बताता है, पवित्रता को बताता है। बच्चों आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो इस प्रकार धर्म जो है एक पुण्य और पवित्र, पुण्य और पवित्र है। ठीक है, और ये मनुष्य की भावनाएँ, उसकी आस्थाएँ अपने धर्म के प्रति जो होती है वही बता सकता है कि उसका धर्म उसके लिए क्या है, पवित्र है या अपवित्र है, सात्विकता है या असात्विकता है, ये मनुष्य खुद ही बता सकता है, क्योंकि आपने ऊपर पढ़ा है मनुष्य में ही देवत्व का निवास होता है। नाम के लिए सब भले ही अलग-अलग हो, मगर आत्मा और परमात्मा से सभी लोग शुद्ध हैं, एक है, पवित्र है और यही धर्म है। आइए अगला पढ़ते हैं, धर्म और निरपेक्षता, रिलीजन एंड सेक्युलरिज्म। धर्म और निरपेक्षता से क्या मतलब है, देखिए आप। धर्म और निरपेक्षता, भारतीय परिप्रेक्ष्य में धर्म निरपेक्षता का अर्थ पाश्चात्य धर्मनिरपेक्षता से सर्वथा अलग है, भिन्न है। भारत बहुधर्मों का देश है जिसमें अनेक धर्म और मतों के अनुयायी निवास करते हैं। अनेक धर्म व मतों के अनुयायी निवास करते हैं। धर्म निरपेक्षता का अर्थ आप समझिए क्या लिखा है, अगर आपको पूछा जाए किताबी हिसाब से, किसी भी धर्म के मानने वाले, किसी भी धर्म के मानने वाले के साथ भेदभाव नहीं हो, किसी भी धर्म को मानने वाले के साथ भेदभाव नहीं हो।
और सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा जाए। भारत में धर्मनिरपेक्षता को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है और ये सर्वत्र स्वीकार्य है। ठीक है, धर्मनिरपेक्षता से तात्पर्य है किसी भी धर्म को मानने वाले के साथ कोई भेदभाव नहीं हो और सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखा जाए, सर्व धर्म समान। ठीक है, सभी की नज़र में धर्म समान है, क्योंकि हमारा भारत देश, हम बहुत भाग्यशाली है कि हम भारत देश में निवास करते हैं, क्योंकि भारत देश एक ऐसा राष्ट्र है जहाँ सभी धर्मों को समानता दी गई है और हमारा राज्य किसी एक धर्म को कोई महत्व नहीं देता, सभी धर्मों को समानता का अधिकार दिया गया है। यही धर्मनिरपेक्षता कहलाती है। ये भारतीय संस्कृति की मौलिक अस्मिता है, क्योंकि भारत में अनेक मत और मतांतर पाए जाते हैं। अनेक मत और मतांतर पाए जाते। भारत में ईश्वर को मानने वाले भी हैं और ईश्वर की सत्ता को नकारने वाले भी हैं। धर्म सहिष्णुता इस देश की मिट्टी में है। अपने अपने धर्म के प्रति आस्था जो है वो इस देश की मिट्टी में देखने को मिलती है। ठीक है, फिर देखिए आप, धर्म और नैतिकता से क्या मतलब है। बहुत ही साधारण सी बात है कि धर्म का संबंध नैतिकता से भी जुड़ा हुआ है, है ना। धर्म का मूल लक्ष्य मानव मात्र की सेवा करना होता है, है ना। धर्म का मूल लक्ष्य क्या होता है? मानव मात्र की सेवा करना। धर्म जो है वो अच्छे आचरण, करुणा, शील, अहिंसा पर बल देता है। सभी धर्मों में सिद्धांततः यही भावना निहित है। धर्म बुराइयों से दूर रहने, भलाई और सदाचार के मार्ग पर चलने की शिक्षा देता है। धर्म का मूल स्वरूप आध्यात्मिक व आडंबर रहित है। धर्म का काम क्या है? धर्म का काम है भलाई करना, धर्म की स्तुति करना, आडंबरपूर्ण जीवन बिताना, आध्यात्मिक जीवन बिताना। धर्म और राजनीति का विवेकपूर्ण मिलन भारत मानव कल्याण में साधक होता है। भारतीय विचारधारा के कई विद्वान पाश्चात्य शब्द रिलीजन को धर्म शब्द के पर्यायवाची के रूप में स्वीकारने से हिचकिचाते हैं, क्योंकि धर्म जो है वो रिलीजन से कहीं अधिक विस्तृत और नैतिक विचारधारा है। केवल रिलीजन शब्द बोलना ही काफ़ी नहीं होता। धर्म में न केवल नैतिकता है, बल्कि नैतिक दायित्व के भौतिक गुणों और प्रकृति और मानव के संबंधों, मनुष्य व जानवरों के व्यवहार को भी अंतर्निहित किया गया है। आज के संदर्भ में इतना व्यापक दृष्टिकोण अप्रासंगिक हो सकता है। भारतीय दर्शन में अगर हम बात करें तो नैतिक और तार्किक बल का आज भी हम प्रचुर मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। यदि कोई भी धर्म अपने आध्यात्मिक पुरुषों द्वारा प्रतिपादित नैतिक मूल्यों का अवलंबन करता है तो मानवता के लिए वो सर्वथा उपयोगी होता है।
दुर्भाग्यवश विभिन्न धार्मिक मतों व पंथों ने अपनी व्यक्तिगत श्रेष्ठता को स्थापित करने के लिए एक दूसरे से लड़ना भिड़ना शुरू कर दिया। इस तरह आपसी विरोध और विद्वेष कलह की प्रवृत्ति ने धार्मिक संघर्ष की स्थिति उत्पन्न कर दी। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? एक धर्म के लोग अपने धर्म का प्रचार प्रसार, अपने धर्म को बढ़ावा देने की वजह से उनके विचारों में जो है श्रेष्ठता खत्म हो गई और वो एक दूसरे से अपने धर्म के खातिर लड़ना शुरू हो गए। तो ये जो विरोध आया, ये जो विद्वेष आया, ये जो कलह आई, ये धार्मिक संघर्ष की स्थिति पैदा होती है। हर व्यक्ति अपने धर्म से प्यार करता है और अपने धर्म को आगे बढ़ाने के लिए वो प्रयास करता है। भारत एक ऐसा देश है जहाँ सभी धर्मों को समान महत्व दिया गया है। सभी धर्म के सामान्य विश्वास और मूल्य एक जैसे होने के बावजूद भी वे अभी तक एक धरातल पर आने को तैयार नहीं है। धर्म अलग है, मनुष्य अलग है, लेकिन भावनाएँ एक होने के बाद भी कई बार मनुष्य अपने धर्म के प्रति ही आस्था भूल जाता है और वो लड़ाई झगड़े करना शुरू कर देता है। जबकि हकीकत यह है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में है भाई भाई। अगर ये इस इस नारे को अगर ये ध्यान रखे तो कभी भी कोई भी किसी भी धर्म को लेकर लड़ाई नहीं कर पाएगा। विभिन्न धर्मों के ज्ञान व मूल्यों का परस्पर आदान प्रदान विज्ञान से भी कई अधिक उपयोगी हो सकता है। एक वैज्ञानिक सत्य तब अधिक सुदृढ़ हो जाता है जब वह अन्य देशों में हुए शोधों से प्रमाणित माना जाता हो। जिस प्रकार विज्ञान के क्षेत्र से, क्षेत्र में कुछ भी विदेशी नहीं होता, उसी तरह धर्म के क्षेत्र में भी कोई सांप्रदायिकता नहीं होनी चाहिए। निसंदेह विश्व में ऐसे कई समाज सुधारक भी आए जिन्होंने सभी धर्मों के व्यवहारिक संश्लेषण के प्रयत्न किए। यदि सभी धर्मों के सामान्य तत्वों के समानांतर अनुभवों को एक कोश के रूप में संग्रहित किया जाता है तो धर्म की स्थिति और प्रतिष्ठा विज्ञान और लोकतंत्र के समतुल्य हो जाती है। यदि कोई धर्म सत्य की स्थापना का दावा करता है तो सार्वभौमिक ग्राह्यता और प्रयोज्यता स्थापित करनी पड़ती है। एक धर्म तभी उपयोगी हो सकता है जब वह अन्य धर्मों से एकरूपता स्थापित करता है। इसीलिए सभी धर्मों का मिलजुल कर रहना बहुत ज़रूरी है। तभी एकता का आप उदाहरण दे सकते हैं, राष्ट्र की एकता को खंडित होने से बचा सकते हैं। जो धर्म दूसरे धर्मों की निंदा करता है, भर्त्सना करता है, तिरस्कार करता है, वे उनके धार्मिक विश्वासों, प्रथाओं और रीति रिवाजों की घृणा की दृष्टि से भी देखता है। ऐसा धर्म कभी भी सत्यपरक और सार्वभौमिक नहीं हो सकता, आप इस बात को समझ सकते हैं। तो ऐसा धर्म कभी भी सत्यपरक नहीं हो सक, नहीं रहता। धार्मिक मान्यताओं और आस्थाओं का किसी प्रयोगशाला में परीक्षण संभव नहीं है। हम हमारी मान्यताओं को, आस्थाओं को कहीं दिखा नहीं सकते हैं, उसका कोई प्रयोग नहीं कर सकते हैं।
धर्म श्रेष्ठ है जो नैतिकता के पैमाने पर खरा उतरता है। धर्म का महत्वपूर्ण लक्ष्य मानव मात्र का कल्याण होना चाहिए। अलग अलग देशों में मान्यताएँ, आस्थाएँ भी अलग अलग हो सकती हैं, लेकिन सत्य और नैतिकता को देश के काल और परिधि में बांटा नहीं जा सकता। सत्य अपने आप में ही एक धर्म है और नैतिकता अपने आप में ही धर्म की आस्था है। नैतिक सत्य सभी धर्मों में प्रेम, करुणा और दया का संदेश देता है। सभी धर्मों के समान मूल्यों से विश्व में श्रेष्ठ राज्य की स्थापना संभव है। नैतिकता के नियमों का धारण भी धर्म का प्रतीक है।